दियर स्टुएंट्स, स्वागत आप से भीका, हमारे यूटूब चानल अस्टडी विद दुलार में बच्चों जब 857 की सोतंतरता संग्राम सांत हो गया फिर उसके बाद अंग्रेजों ने कई ऐसी नितियां लगाई कि हिंदुस्तान को हमेशा के लिए गुलाम बना लिया जाए परंतु ऐसा नहीं हुआ यह देश राम की भूमी है, स्री क्रिशन की भूमी है जब जब यहां कोई बड़ा विपत्ती, बड़ा संकट आया है तब तब उसका अंत करने के लिए कोई न कोई फरिस्ता भी आया है इस चप्टर में इसी तरह के कई महान फरिस्तों के बारे में यहां पे दिया हुआ है उसी को हम लोग पढ़ेंगे यह क्लास फाइव का हिस्ट्री बुक है और चप्टर भी फाइव है इस चप्टर का नाम है भारतिय नव जागरन तो भारतियों को फिर से जगाने के लिए जो प्रियास किये गए तो उसमें कौन-कौन से लोग थे उनके बारे में दिया हुआ है आए हम लोग इसको ब्रीफली संचिप्ट में पढ़ कर देखते हैं यहां पे सबसे पहले दिया हुआ है सांस्किर्तिक जागरन यहां पे बतलाया गया है पर्थम सोतंतता संग्राम के पश्चात भारतिय समाज में अनिक परिवर्तन हुए उसका कारण था कि उस समय हमारे देश में ऐसे महापुरूसों का जनम हुआ जिन्होंने प्राचिन भारत की गरोसाली संस्किर्ति दर्सन ग्यान विज्ञान धर्म साहित तथा कला का परचार परसार किया विदेशिस असन के दूस प्रवाव से आत्म समान खोय हुए भारतवासियों में स्वाभिमान का भाव जगाया उस काल में समाज जागरन का महान कायर करने वाले कुछ महापुरूसों के बारे में हम यहाँ जनकारी पराप्त करेंगे तो उस समय जो महापुरूस हमारे समाज के कुरूतियों को दूर गिया था उनके बारे में दिया हुआ है जिसमें सबसे पहले दिया हुआ है राजा राम मोहनरा के बारे में यह जो पिक्चर है उनीका है आप देख लें इसको और कहीं भी आपको मिलेगा तब इसको असानी से पेचान सकेंगे इनके बारे में थोड़ से यह बतलाए गया है कि इनके बड़े भाई का मिर्त्यू जो है असमाई मतलब पहले ही हो गिया था और उनको जब चिता में जलाए जा रहा था तो उनकी पत्नी को सती होने के लिए विवस किया गिया उस समय यह पर्था चल रहे थी सती पर्था और यह देखकर राजा राम मोहन रहा है उनको यह मसुस हुआ कि अमानु यह पर्था है उसको समाप नहीं कर लूँगा चेन से नहीं बैठूँगा ऐसा अपने मन में वो संकल्प कर लिए क्योंकि उसको देखने के बाद लाए कि यह सही चीज नहीं है समाज में उनके जन्म के बार में यहां पे दिया हुआ है 1772 इस भी के आसपास हुआ था और वे संस्कीरी तंग्रेजी अर्भी फार्षी ग्रीक तथा हीब्रू जैसे अनेग भासाओं के ग्याता राजारा मोहन रहा है का दिरड मर्था कि हिंदू समाज में फैली कुरूतियों को करना चाहते थे इसके अलावे यहां पे और भी चीजे दिया है उन्होंने बाल विवाह बहुपत्नी पर था का विरूद किया बाल विवाह मतलब बच्पन में ही साधी कर दिया जाता था और बहुपत्नी मतलब एक से ज़्यादा इस्त्रियों से विवाह करना और बिध्व यह भी विचाते थे इसके बाद यहां द्यानन सरस्वती के बारे में दिया हुआ है और द्यानन सरस्वती उतर भारत में धार्मिक समाजिक सुधार का सबसे प्रभावसाली आंदोलन स्वामी द्यानन सरस्वती ने शुरू किया द्यानन सरस्वती का आज भी एक स्कूल चलता वरण का बाढ़ में पैदा हुए थे, ज्यान परात करने के उनकी प्रबल इच्छह थी, ठोंगो ने स्विकार ना था, सुवामि द्यानन सरस्वती सचा ज्यान चाते थे, वे दिक्षावे का ज्यान नहीं चाते थे, इसलिए यहां पर लिखा गिया ठोंगो ने स्विकार ना था एक दिन होने सिविलिंग पे चुहा कुट्टे देख मूर्ती पूजा के परति उनके मन में संका पैदा हुई तो बहुत सारे ऐसे धर्म गुरु थे जो मूर्ती पूजन को नहीं मानते थे लेकिन स्वामी विबेकानन मूर्ती पूजन को मानते थे और वो इसको पर आधारित थे, उनकी मानियता थी कि सारा ज्ञान वा आधुनिक विज्ञान वेदों में नहीं थे, मतलब बेद को वो परम सच्त मानते थे, और उनमें जितना कुछ भी बतलाया गया है, सारा चीज आज संसार में है, ये चीज़े मानते थे, इस संदेश को लेकर उन्होंन आरियस समाज की स्थापना की, उनके विचारों का सबसे महतपुरुन गरंत, सत्यार्थ परकास है, ये एक गरंत है, जिसमें स्वामी द्यानंद सरस्वती के विचारों का उलेक किया है, उन्होंने जाती पर था, बाल विवाह का बिरोध, और इस्टिरियों के उत्थान और पुनर विवाह का समर्थन किया इन्होंने भी वही काम किया था जो राजाराम मोहन राएने किये थे और इन्होंने एक काम किया था इस्तिरियों के सिच्छन के लिए काफी बल दिया था इसके आगे यहाँ पे दिया हुआ है स्वामी विवेकानन्द के बारे में सिसु मंदिर के कई सारे बुक में आपको मिल जाएंगे और कई कलास में भी मिल जाएंगे कोलकता के परसीध दत परिवार में 12 जनवरी 1863 को बालक नरेंदर का जनम हुआ था स्वामी विवेकानन्द का बच्पन का नाम बालक नरेंदर दत था माता का नाम पिता का नाम भी सुनाद दत और माता का नाम भोनिस्वरी देवी और उनके गुरु का नाम यहाँ पे दिया होगा रामकिरिसन प्रमहंस वे इनके गुरु थे और मात्री भूमे की दुर्दसा देखकर वे अत्यम दुखी थे उस समय क्योंकि हमारा देश गुलाम था यहां पे चार ओर क्या गरीबी गंदगी जड़ता असिच्छावा निरासा ही देखने को मिली उन्होंने असपस्ट का अपनी दरिदरता और अवनति के लिए हम स्विम जिमेदार हैं यह बहुत ही इंपोर्टे समय राहत कारिक या असपताल तथा इसकुल खोले तो यह मिसन जो है आज भी चल रहा है राम किरिशन मिसन इनके गुरू थे राम किरिशन प्रमहंस तो उन्हीं के नाम पे रखा गया है राम किरिशन मिसन इस तरह से यहां पे दियावा है एक विदेशी महिला मार्गरेट नौबुल नामक इसाई कनिया उनकी सिस्या बनकर भारत आई ये भी आपको किसी न किसी चप्टर में मिलेगा आगे कलास में आगे चलकर भगिनी निवेदिता के नाम से परसीद हुई या फिर बहन निवेदिता का सकते हैं उनका एक इंडियन नाम रखा गया उस महान संतों के पास आ जाते हैं उनके सिस बन जाते हैं तो फिर देश और दुनिया के भलाई का कारी करते हैं इसके बाद यहां पर डाक्टर केसो बलिराम हेडगवार के बारे में दिया हुआ है इनके बारे में भी हमें थोड़ी जनकाई रखनी चाहिए एक अप्रिल सन 1889 समाज को उचा उठाने का काम किया और यह स्मर्णिय योगदान मतलब याद रखने का लाइक है वे अनेक सत्या गरहों में जेल गए कई बार जब गांधी जी का अंदोलन चलाया जाता था और उसमें कई लोग जेल जाते थे तो ये भी कई बार जेल गए उन्होंने 1925 इस नागपूर में राष्ट्रिये स्वें सेवक संग की स्थापना की स्री मति रेवती बाई तथा स्री बली राम हेडगवार के पुत्र बालक की सो में बचपन से देसभक्ति की भाना कुट-कुट कर भरी थी तो इनकी माता का नाम रेवती बाई था और इनके पिता का नाम ब अंग्रेज निरिचक का स्वागत वंदे मातरम के जैगोस से करने के कारण उन्हें इसकूल से निकाल दिया गया और पढ़ाई के लिए अइन विद्यालेयों में जाना पढ़ा, बाद में डॉक्टरी की पढ़ाई के लिए वे करांतिकारियों के गड़ कुलकता गया, उनके विद्याले में एक अंग्रेज निरिक्षक आये थे, उनके स्वागत में बंदे मातरम बोले, उस तरह की नारा उस समय बहुत ही परचलित था, आज भी हम लोग बंदे मातरम बोलते हैं, अपने देश किसान में, तो उन्होंने बोला तो इसके कारण उनको उस स्कूल से नि रूप में परकट हुआ, जो आज भी सुका सबसे बड़ा संगठन है, तथा अपनी देश भक्ती संगठन चमता वा अनुसासन के लिए दुनिया भर में परसीद है, राष्ट्रिये स्वेम सेवक संग, इसको यहां पे RSS के नाम से जाना जाता है, और यह बहुत बढ़ा सं कर था, मतलब हिंदी संस्कृत अंग्रेजी यह बहुत अच्छी तरह से जानते थे, सिच्छा के अभाव को दूर करने के लिए उन्होंने वारा नसी में कासी हिंदू विश्विध्याले के स्थापना की, जो उच्छ सिच्छा वा विश्विख्यात के अंदर है, नाम आता है महामना मदनमोहन मालविया, और इसके बाद अरविंद घोस एक सन्यासी बन गए थे, लेकिन देश के लिए काम कर रहे थे, अरविंद घोस 15 अगस्त 1872 को बंगाल में एक ऐसे कर्मयोगी का जर्म हुआ, जिनके पास रिशियों, मुनियों का ज्ञान, भक्ती व विकारना था, कोई भी माबाब चाहता है कि उसको बच्चा बहुत ही उंचा बने, लेकिन इस तरह की सोच रखना ठीक नहीं था, इस बात को अरविंद घोस जानते थे, अपने देश के परती ही कारी करना है, चाहे उसके लिए जीवन में सुख मिले या दुख मिले, तो व के बाद वे सन्यासी बन गए, और वहीं से सन्यासी बन गए और अपने कई अनुआयों को राष्ट भक्ति की पाट पढ़ाने लगे, राष्टियाता का पाट पढ़ाया करते थे, हाजारों अनुआयों ने देश की आजादी के लिए अपना बलिदान बिया, जितने भी उस जल आ करें, कई रामतिर्थ, इनके बारे मैं जधा आपको नहीं मिलेगा कहीं पहे, लें फिए इनके जारकारी रखना है, पंचाब की धर्ती पर एक तेजस्वी पुरूस पैदा हुए, जिनका नाम रामतिर्थ था, इनका जन्म 1893 में, गुजराननवाला में हुआ था,uestas वर्स की आयू में गनित के प्राध्यापक पद को छोड़ कर सन्यासी बन वे। स्वामी रामतिरत के नाम से प्रसिद हुए, उन्होंने अमेरिका वाजापान जाकर भारतिय धर्म संस्कृती विदान्त का परचार किया। अब ये अपने धर्म को विदेशों में परचार कियें, यहां पे इनके बारे में थोड़ा सा और आगे दिया हुआ है। और उसी दिन जल समाधी ले लिए। नीचे में दिया हुआ है, समाज सुधारक दादा भाई नौरोजी, समाज सुधारक में कुछ मुस्लिम लोग भी थे, मुस्लिम समाज में सिच्छा के परसार, परदा पर्था, तथा बहो पतनी पर्था जैसे समाजिक बुराईयों को दूर करने के लिए अंदोलन शुरू नवाब अब्दुललतीफ एक नाम यहाँ पर दिया हुआ है, तो उन्होंने कॉलकत्ता में पहला प्रयास किया और मुस्लिम साहित सभा नामक संगठन बनाया, तो इस तरह का संगठन का नाम कभी आपको जीके में पुछा जा सकता है, इसलिए आप इसको नाम याद रख सक ओप मतान करको देखते है, बिध्यान के च redund में यहाँ पर बतला रहा है किस परकार से विकास किये कैई सारे महान बैज्ञाणिकों ने, हमारेदेश के देचों, यहां पर सबसे पहले यहाँ दिया हुआ है, जगदिस्चंदरबस Czy का नाम दिया हुआ है, जगदिस्चंदर लगता है तो उन्हें भी दर्द होता है इस तरह की चीजों को वे प्रियोग करके वहां पे सभी लोगों को दिखाए थे यहां पे दिया हुआ है रोयल सोसाइटी लंदन का हॉल विस सुभर के बेग्यानिकों से खाचा-खच भरा था सभी जग्दिश चंद्रबसु के उस प प्रगढ़ाहत से गुंज उठा भारतिय संस्कृति के अनन्य पुजारी इस महान बेग्यानिक का जनम अपने देश के बंगाल प्रांत में 30 नौंबर 858 को हुआ था इसी महान बेग्यानिक ने बेतार के तार की खोज की इसका मतलब है बेतार की तार अगर बोलते हैं तो सम कोलकता में बोस अनुसंधान संस्थान की स्थापना की 23 नौंबर 1937 को इस महान बेग्यानिक का द्यानत हो गया तो भगनी निवेदिता जो स्वामी बिवेका नंद के सिस्या थी उन्होंने इनका मदद किया और बोस अनुसंधान संस्थान की स्थापना हुई तो यह प्राधिन्ता के काल में भी बांध निर्मान जल्विद्यूत के विकास रिसम उद्योग आधी तक्निक एम इंजिनियरिंग के छेत्रों में सुमरनिय योगदान किया। सिच्छा के परसार में बालिकाओं की सिच्छा के लिए उन्होंने उलेखनिय कारी किया। भौतिक विज्ञान के छेत्र में नोबल पुरुषकार प्राप्त करने वाले भारतरत्न चंदर सेखर वेंकर ट्रामन एसिया के पहले विज्ञानिक थे। इनका जन्म 7 नमबर 888 इस भी को तिरुचीरापली में हुआ था। रामन महदय ने चुम्बक्य समंधी और संगित वाइद यंत्र के छेत्र में भी अनेक अनुसंधान किये तथा बंगलोर में रामन अनुसंधान संस्थान के स्थापना की। इस संस्थान में इनका नाम भी जुड़ा हुआ है इसलिए हम लोग इसे आसानी से याद रख सकेंगे। इसके आगे यहां पर डाक्टर हौमी जहांगिर भाबा ये बहुत बड़े विज्यानिक थे भी हमारे अंतरीच में अनेक सक्तिया विद्दमान है अगनी अमसूरी की किर्णों की सक्ति से आप परीचित हैं हमारे वायु मंडल में फैलिक किर्णों वा अनुओं को एकत्र कर एक बड़ी सक्ति की रूप में उप्योग किया जाता है। इस अक्तुबर 1909 इस भी को मुंबई में एक पार्शी परिवार में जर्में डाक्टर हॉमी जांगिर भाबा की खोज का ही परिणाम है कि आज हमारा देश अपनी परमानु सक्ति का उप्योग सांती पुर्ण विकास कारियों में कर रहा है। यहांपे इनके बारे में बतलाया जा रहा है कि परमानु की सक्ति हम किस परकार से अपने लिए उप्योग कर सकते हैं। अनुसंधान कारिकर देश्वासियों में आतम विश्वास गोरो वास विमान का भाव जगाया। अनुस्तान पर हमेशा गर्व रहा है और गर्व रहेगा। यहांपे यह चप्टर समाप्त हो गया है। आइए देखते हैं इसमें क्या questions दिया हुआ है। यहांपे question देख रहे हैं वन नमर में लिखी प्रस्णों के उतर लिखिए। यहांपे यहां four questions दिया हुआ है और इसमें नीचे फिर दिया हुआ है। नीचे लिखे प्रस्णों के उतर सोच कर लिखिए। इसके बाद इसके आगे भी दिया हुआ है। question number three जहांपे यह match करने के लिए दिया गया है, मिलाने के लिए दिया गया है। यहांपे दिया हुआ है कासी, हिंद्यो, बिश्चु, बिध्याले, राष्ट्रिय, सवयम, सेवक, संग। तो इन सब के founder कौन थे, इसको किस ने बनाया था, यहांपे इसके नाम दिया हुआ है, इससे आपको match करना है और यहां पे इसके आगे इसी तरह के दिया हुआ है कि यह जो बेग्यानिक थे, वे किस तरह के काम किये थे। इसको यहां मैच करना है और question number five इसमें इनके बारे में लिखना है स्वामी बिवेकनन, रामतिर्थ और मदन मोहन मालविया इनके बारे में संचेप में बतलाना है तो यह मैं आप लोगों को इसके आंसर बना के देता हूँ यह है चप्टर फाइव का question answer जिमल्कित प्रसनों के उतर लिखिए अरविंद आसरम के स्थापना किसने की इसके संस्थापक ने कौन-कौन से परमुक कारी किये अरविंद आसरम के स्थापना अरविंद घोस ने की रांतिकारियों की सहायता के कारण उन्हें जेल जाना और अपने सिस्यों को भारत्य धर्म संस्किर्टी एमराश्ट्य अधा का पड़ाते थे उनके हजारों सिस्यों ने देश के लिए समयम को वलिदान कर दिया नरविवाय का समर्थन किय contempor ने आए समाज के संस्थापक स्वामी दिनन तरस्वती थे विवेदों को अतुलनिय थी, राष्ट्रिय सिछा के लिए उत्तर भारत में अनेक इस्कूल वा कॉलेज खोले गए, उन्होंने आयरे संस्कृति के परचार से इसाई मिस्णरियों के धर्मांतरन को रोका, भगनी निवेदिता कौन थी, भारत के लिए उनका क्या युगदान था, भगनी न भारत रतन के समान से समानित किया गिया, डाक्टर मौक्ष गुंडम विश्वेशरिया, सर जग्दिश चंदरबसु ने क्या खोजगी, जग्दिश चंदरबसु ने यसीद किया, कि पेड़ पोदे हमारी तरह सम्मेदन सिल होते हैं, चमतकारों का निर्माता किसे कहा जाता उन्होंने आधुनिक भारत की निर्मान में क्या युगदान किया, डाक्टर मौक्ष गुंडम विश्वेशरिया को चमतकारों का निर्माता कहा जाता है, आधुनिक भारत की निर्मान में उन्होंने बांध निर्मान, जल विद्दुत की विकास, रेसम, उद्योग, आधि परमानु उर्जा के छेतर में भारत का गोरव बढ़ाने वाले विज्यानिक कोन थे उनका जनम कब और कहां हुआ था परबानु उर्जा के छेतर में भारत का गोरव बढ़ाने वाले विज्ञानिक डाक्टर होमी जहांगीर भावा थे उनका जन्म 30 अक्टूबर 1909 इस भी को मुंबई में हुआ था विर्बल सानी पूरा वनस्पती विज्ञान संस्थान कहा है विर्बल सानी पूरा वनस्पती विज्यान संस्थान लखनव में है Question number 3 इसमें मेंच करने के लिए बतलाया गया है तो यहाँ पे मैने achis का answer दे दिया है आप अपने बुक में इसको देखकर टिक लगा सकते हैं और question number 4 में भी मैच करने के लिए दिया हुआ है यहाँ पे इसका भी diet answer दिया हुआ है आप इसको देखकर अपने बुक में मैच कर सकते हैं question number 5 निमलिक्तित महापुरूसों के कारियों के बारे में संचेप में लिखे कर नमर में दिया हुआ है स्वामी विवेकनन्द स्वामी विवेकनन्द के बच्पन का नाम नरेंदर दत था 12 जनवरी 1863 इसवी को कोलकत्ता में इनका जनम हुआ था रामकरिशन प्रमहनस उनके गुरू थे देश की दूरदसा देखकर वे अत्यंत दुखी थे 1857 इसवी में उन्होंने रामकरिशन मिशन की स्थापना की जिसका मुख उद्देश समाज स्यवा करना था खर नमर में स्वामी रामतिर्ध स्वामी रामतिर्थ का जनम 1893 इस्वी में पंजाब के गुजरानवाला में हुआ था उन्होंने अमेरिका वाजापान जाकर भारतिय धर्म संस्किर्थी व्यदांत का परचार किया भारतिय विदांत की जोती देश विदेश में जलाकर 33 वस की आयू में चल समाधी ले ली गर नमर में मदन मोहन मालविया मदन मोहन मालविया का जनम 25 दिसंबर 1861 इस्वी को परियाग में हुआ था वे दो बार भारतिय कांग्रेस के अध्याच रहे उन्होंने गुलामी के समय में भारतिय धर्म और सांस्किर्थिक जागरन के प्रियास किये और सिच्छा को दूर करने के लिए उन्होंने वारा नसी में कासी हिंदू बिस्व इद्याले के स्थपना की तो यहाँ पर यह चप्टर समाप्त हो गया है अगर आप लोग को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो के एक लैक जरूर कीजी और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजी अपने दोस्तों के साथ इसके अगले चप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे तो आई हम लोग नेक्ट वीडियो में चलते हैं